यह ऐसे अपने इतुकर आपको बताएंगे मैं टू के बारे में जी सब्सक्राइब में तरह है लेकिन इसमें जो में जिनके साथ ऐसे सेक्शुल हैस्टमें रहा है एप्यूज हुआ है वह इस में टू के जरीए अपनी आवास दार सकते हैं शामने आ सकते हैं असल में हुआ कुछ ही हुए कि जो पॉलिवोट इंडस्ट्री है उसमें सब नीटू स्टार्ट वा था महिलाओं ने आगे बढ़ चड़कर अपने साथ जो भी हुआ बुरा वो सब बताया था तो अब जो करण अबरोएं हैं उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है और वो एक मैन है तो उन्होंने इस मैन टू की पहल की है जी उनकी बेस्ट्रेंड है पूजा बेकुने कहा है कि जब औरतों के साथ होता तो इतना बढ़ चड़के सामने आन उने जैसे कि जिसके शिकार रह कि हमें भरोसा करना पड़ा तो अब बारी है मैन की अगर उनके साथ किसी फीमेल आक्रिस ने आपर किसी भी फीमेल ले ऐसा कोई काम किया है कोई कुछ भी बुरा किया है जी वो सामने आकर इस चीज की शिकायत कर सकते हैं वही है मेंटू और करन अब्रा की बात करें तो उन कि अभी हाली में एक फार्चन डिजाइनर नहीं आरोब लगा है कि उनके साथ रेप किया है जो हमारी सुसाइटी है पुरुष प्रधान सुसाइटी लोगों को ये एकसेप्ट करने में और जादा वक्त लगेगा कि ये मेंटू भी एक्जिस्ट कर सता है मेटू को तो किसी कि लड़का आप से कहा कि मेरे साथ ऐसा फिजिकल असौल करने की किसी ने कोशिश किया है ऐसा कुछ नहीं मानता है कोई लेकिन लड़कियों के साथ यह है कि अगर आप जाके कहोगे तो सामने आदा आदा आपकी वार्ट पर विश्वास करेगा क्यूंकि सोनम हर एक लड़ कि अगर कोई में भ़ही करें तो लोग कहते की तुम्हारा कौन करें तो उतने तुम्हाई शकल किया रहो तो लोग सीधे पेस पर आते हैं तो एसा हो ही नहीं सकता लड़के खुद ऐसा करते हैं ऐसे बते सुनने कुम बिलती है लिकिन पल्लवी मुझे लगता है कि जो आज और उनकी जो बेस्ट फेंड थी उन्होंने बोला कि मेरा फ्रेंड में उसको दो दशा कामी 20 सालों से जानते हैं तो मुझे लगता को वैसा कुछ कर सकता है लेकिन कभी-कभी सोनम ऐसा होता है किसी इंसान को हम कभी समय से जानते हैं लेकिन तब यह उसका यह चाहरा नहीं जा साधित खान की बाते हैं जो कि फरा खान के भाई हैं उनको भी इन जब यह एलिगेशन से खुद ने अपने भाई पर मरोसा करता हैं और मुझे अचे तरी सियाद है उन दिनों वो हाउस्टोर्ड फोर की शूटिंग कर जिसमें अक्षे कुमार प्रीदी सुनान मुखी भू किया है जी और जरूरी भी जब अक्षे कुमार जैसा लेवल का अगर आप्टर ऐसे स्टेफ ने लेगा तो बाकी लोगो को क्या सीख दे बाकी लोग क्या लेसन से उनको फॉलो करते हर एक चीज में तो जब ऐसी चीज हो तो उसमें उनको आगे बढ़ चड़के लो को बता तो पलवी आपने आलोकनाद को टीवी में एक्टिंग करते हुए कई बार देखा होगा और वो काफी अच्छे संसकारी रोस करते हुए दिखते थे लेकिन जब बीटू कैंपेन का तूफान आया था तो आलोकनाद भी उसमें चामिल थे विंता नंदा ने ये आरोप लगा अभी हाली में वह वाजे देग्वन की मूवी में दिखे थे अब nows देखे है एसे ही सबक्राश्च सब काम कर सकता है तो मतलब अब तो आप क्वेशिन नाद सिर्फ जिसप लCal अलेगेशन लगे उस्तर शीमत रही है उस इनसां पर चलेंग काम कर रहा है आपको क्या मानना आएं हैश्टाइग बीटू अच्छा मोमेंट था और ये मेंट टू जो अभी हाली में आया है क्या वो सही है और इसे आना चाहिए या नहीं प्लीज कमेंट करें और हमें बताईए आपकी क्या राय है आज के लिए बस इतना ही, ऐसे और गप्शप, ऐसे और डिस्कुर्शन के लिए जुड़े रहे हमारे साथ बॉलिवोड मेरर बॉलिवोड और टेलीविजन की लेटेस्ट कबरों को जानने के लिए सब्स्राइब करें हमारा चेनल बॉलिवोड मेरर और बेल ऐकोन को दुबारा मत भूले